नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे टोटल तीन शेयर के बारे में। तीनों शेयर रेलवे सेक्टर से रहेंगे, RVNL, Ircon, IRFC। ये तीनों शेयर भागने की तैयारी कर रहे हो ऐसा लग रहा है। आज भी कहीं ना कहीं ब्रेकआउट दिया ऐसा लगता है मुझे। कैसे इन्वेस्ट करना है, क्या स्ट्रेटेजी रहेगी लॉन्ग टर्म के लिए, सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करूंगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे आगे आपको मेरी और भी वीडियोस मिलती रहे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। RVNL का चार्ट देखते हैं तो थ्री मंथ्स का चार्ट ओपन करता हूँ तो अभी ये ट्रेड कर रहा है 276 के आसपास। अगर ये शेयर आपको 280 पे सस्टेन कर पाता है तो ये आपको शेयर यहाँ से भी 300-320 के पास दिखेगा। और अगर 320 क्रॉस कर देता है तो 340 का भी टारगेट दिखा सकता है। और अगर 280 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको अगेन 260 के आसपास जरूर दिख सकता है। तो ये शेयर आने वाले टाइम में आपको 320 के टारगेट लेके चले और जैसे ही टारगेट अचीव होता है तो उसमें हम फिर से रिव्यू करेंगे। अगर आपके पास ऊपर के भाव पे है तो आप इसमें जरूर और जरूर एवरेज कर सकते हो। अब हम देख लेते हैं Ircon 230 पे ट्रेड कर रहा है ये शेयर। इसने रिसेंटली लो लगाया था 180 और फिर वहां से बाउंस बैक दिया ये शेयर ने और फिर ट्रेड कर रहा है 230 के आसपास। अगर ये 240 पे सस्टेन कर पाता है तो इसमें बड़े टारगेट देख सकते हैं हम। बट ये शेयर में आने वाले टाइम में शॉर्ट टर्म में ये शेयर आपको 250 जो इसने हाई लगाया था उससे भी आगे जाने की पूरी कोशिश करेगा। तो इसमें बाय ऑन डिप्स जरूर करें। आने वाले टाइम में ये शेयर भी अभी जो RVNL ट्रेड कर रहा है उस लेवल पर ट्रेड करता नजर आएगा आपको ये शेयर। अब हम IRFC को देख लेते हैं। थ्री मंथ्स का चार्ट ओपन करके देखता हूँ तो अभी ट्रेड कर रहा है ये शेयर 145 के आसपास। एंट्री लेवल बनता है 120 130। अभी भी इसमें इन्वेस्ट करने का सोच सकते हो। मुझे लगता है ये शेयर आने वाले टाइम में 180 को भी क्रॉस करके नया हाई बनाएगा ये शेयर। एंड इसमें अभी ओएफएस बाकी है तो ओएफएस कभी भी आ सकता है, तो उस न्यूज़ के कारण ये शेयर ज़रूर से ज़रूर रिएक्ट करेगा। तो रिसेंटली लो था 120 जो एक ड्रीम लेवल था, अभी भी इसके बारे में आप सोच सकते हो। एंड इन केस अगर डीप मिलता है ये शेयर में तो ज़रूर से ज़रूर इसमें इन्वेस्ट करने का सोच सकते हो। कंक्लूजन दे देता हूँ, ये सेक्टर में गवर्नमेंट काफ़ी फोकस्ड है और जहाँ गवर्नमेंट फोकस कर रही है वहाँ हमें भी फोकस करना चाहिए, जिसमें हम अच्छा प्रॉफिट कमा सके। ये तीनों शेयर में बाय ऑन डिप्स बिल्कुल कर सकते हो, बहुत ग्रोथ बाकी है ये सेक्टर में। तो ये था मेरा आज का वीडियो आपके लिए। एंड जाते जाते आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड लाइक एंड कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं हम दूसरे वीडियो में वही किसी नए स्टॉक के साथ या फिर नए डिस्कशन के साथ। शुक्रिया वीडियो में बने रहने के लिए, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।